हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Jagvinder है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं Active Directory कंपोनेंट्स के बारे में कुछ और डिटेल में। तो लास्ट वीडियो में हमने जाना था कंटेनर ऑब्जेक्ट्स के बारे में, और ये कंटेनर ऑब्जेक्ट्स वो Active Directory ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो अपने अंदर दूसरे Active Directory ऑब्जेक्ट्स को कंटेन कर सकते हैं या उनका कलेक्शन अपने अंदर रख सकते हैं। तो चलिए इन्हीं ऑब्जेक्ट्स में से एक ऑब्जेक्ट के बारे में डिस्कस करते हैं। तो पहला जो ऑब्जेक्ट हम डिस्कस करने वाले हैं वो है Active Directory domain. तो डोमेन अगर हम इंग्लिश वर्ड की बात करें तो एक एरिया होता है, एक रीजन होता है जिसमें एक अथॉरिटी होती है, एक कंट्रोल होता है, एक छोटा सा एरिया रीजन, उसको आप डोमेन कह सकते हैं। लेकिन Active Directory में डोमेन हमारा, जिसको विंडोज Server domain भी कहा जाता है, लॉजिकल ग्रुप ऑफ कंप्यूटर्स होता है, यानी कि कंप्यूटर्स का ही ग्रुप होगा या हमारे ऑब्जेक्ट्स का ही ग्रुप होगा, Active Directory objects logical group, जो कि एक शेयर डायरेक्टरी को यानी कि Active Directory को यूज़ करेगा। और इन कंप्यूटर्स के ऊपर हमारे माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के सेम या डिफरेंट वर्जन्स इंस्टॉल्ड होंगे, यानी कि सारे के सारे जो कंप्यूटर्स हैं उनके ऊपर एक ही टाइप का ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे कि विंडोज़ 7 या विंडोज़ विस्टा रह सकता है, या फिर उनके ऊपर अलग अलग डिफरेंट वर्जन्स भी रह सकते हैं, लेकिन वो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ के हों, वो इस Active Directory को यूज़ करें तो उसको हम बोल देते हैं विंडोज़ Server domain. और हमारे ये इसको हमारा माइक्रोसॉफ्ट एक ट्रायंगल के फॉर्मेट में रिप्रेजेंट किया जाता है डोमेन को एज अ ट्रायंगल। तो इसको और अच्छे से समझते हैं एक पिक्चर से। देखिए ये जो मेरा कॉम्बिनेशन है कंप्यूटर्स का और लॉजिकल ग्रुप, इसको हमने ट्रायंगल के अंदर रख दिया जो Active Directory domain को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसके ऊपर अलग अलग वर्जन्स जो हैं वो इंस्टॉल्ड रह सकते हैं हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम्स के, और ये एक सेंट्रल डेटाबेस यानी कि Active Directory को शेयर और यूज़ कर रहे हैं। तो हमारा विंडोज Server domain हम सिंपल फॉर्मेट में कह सकते हैं कलेक्शन है कंप्यूटर्स का जिसके ऊपर सेम या different version of Microsoft operating systems रह सकते हैं और जो Active Directory को यूज़ करते हैं। तो इस वीडियो में हमने Active Directory domain के बारे में जाना। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.